आटो एक्सपो 23 में मैं आया हूँ लेक्सिस के स्टाल पर लेक्सिस एक्च्छल में टोयटा का ही एक सब ब्रांड है और उसके पास बहुत कुछ है दिखाने में आपको जानका ताज़ू होगा लेक्सिस इंडिया के आटो एक्सपो में पहली वाल आई है यानि अभी तक ले लेकिन साथ यह पहली पकड़ है उनकी इंडियन मार्केट के लिए UX-300E भाती बाजार में नहीं आ रही है लेकिन इसके आने के बारे में बाते जहूर की जारी है यहाँ पर आपको मिलती है उनकी दमदार SUV LX-500D हाँ यह काफी बड़ी 4x4 SUV है और नई पोड़र जिसके बा वीडियो हम आपके साथ शेयर कर चुके अपने चैनल पर प्लीज उसे आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं और यहाँ पर है लेक्सिस की MPV LM हाँ यह वेलफाय से इंस्पारड MPV है और अल्मोस्ट उसी साइज के आसपास की गाड़ी है और देखने में भी काफी श हाँ है अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है और हमें उम्वीद है कि आगे अगर इसकी पैजिंग को थोड़ा और जस्टिफाई करती है कंपनी तो यह बहुत बैता रहेगा है क्योंकि यह गाड़ी इंडिया में ही एसेंबल की जाती है मगर एक और हाइबिड कार है जो यहा हम से समझें तो 300h का यहाँ पर एक concept vehicle दिखा गया है और यह concept vehicle really classy लग रहा है hatchback design element को दिखाने की कोशिस है और मुझे लगा कि साध यह इंश्टा गावर की पसंदीदा गाडियों में से एक होगी लेकिन उनकी और पसंदीदा गाड़ी है वह है यह concept vehicle LF30 और जब इसके डो सीजर डोर ओपन होते हैं तो यह जरा बहतीन लगते हैं मैं आपको किसी B-roll के तूर इसे दिखाने के कोशिस करता हूँ फिलाल मैं बहुत जल्दी आया हूँ इस टॉल पर ताकि आपको सब कुछ मन से दिखा सकूँ और यही था Lexus के इस टॉल की खासिस पीछे देखे कितन कैसी लगी कैता लगा आपको Lexus का यह पावेलियन लिखिये का नीचे कॉमेंट सेक्शन में बढ़ते हैं किसी अगले पावेलियन के ता अगर फेस्बुक पर देखा है तो मेरे पेज को लाइक कीजिए फॉलो करना ना भूले यूटूब पर देखा है तो मेरे चैनल को सब क् ट, क् ट, कि त, किta लूटूब देखा है तो मेरे कि अगले यूदूब यूबका का तो मेरे और देखा हैं कि क्रिखाना आपूब प्रयूबका जए ट